आज आपका टॉपिक है माउंटिंग ऑफ स्केल्स जैसा कि आप जानते हैं प्लेक वाइट, सैकल वाइट, तीन वाइट और गेन वाइट स्केल्स होता है तो इसमें मैंने एक प्रैक्टिकल बताने की कोशिश किया है और उसको उसी धंग से दूसरा तरफ का भी स्केल्स निकाला जाता है, मांटिंग किया जाता है तो उमीद है कि आप लोगों को एक लेक्शर पसंद आएगा एम पर्मानेंट स्लाइट प्रिपरेशन अफ प्लेक्वाइट स्केल्स ऑफ इसकोलोडियोन तो रिक्वार्मेंट्स स्पेसिमेन, कैनेडा बाल्जम, C2H5OH यानि इथाईल अलकोहल, KOS सोलूशन, जाइलीन, एट्सेटरा इसमें जाइलीन भी होता है, स्लाइट होगा, गलास कवर सिलिप होगा, एट्सेटरा प्रोसीजर टेक स्माल पीस ऑफ बैक स्किन ऑफ इसकोलोडियोन यानि यह डिसेक्टिंग ट्रे में इस तरह से इसकोलोडियोन को रख दिया, या बोनी फीस को हम रख देंगे, चुके प्लेकवाईडी स्केल है तो इसके लिए हमको इसकोलोडियोन लेना पड़ेगा, इसके डॉर्सल पोजीशन यानि बैक से इतना बड़ा स्किन कट कर ल ऐसे रखेंगे कि जो आपसाइड है, वो डाउनसाइड चलाए नि, जो मैंने इसकिन ऐसे काटा थी यह अपसाइड हुआ, यह डाउनसाइड हुआ यह वेंटरल हुआ, यह डॉर्सल हुआ, तो डॉर्सल नीचे हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा यह इसकिन, अब बज में रखा इस कैलपिल यह ब्लैड यह किसी चीज की मदद से इसको छोटे-छोटे टुक्रों में तोड़ देंगे ठीक है इसको छोटे-छोटे टुक्रों में कट करके टेस्ट्यूब में डाल देंगे उस टेस्ट्यूब का जैसे यह टेस्ट्यूब है इस टेस्ट्यूब में यहाँ पर चोटे चोटे टुकडे उस पीस का डाल दिया, अब इसका ये आधा हिस्सा के ओएच सोलूशन से भड़ेंगे, 1% के ओएच सोलूशन, 1% के ओएच सोलूशन से इसमें डाल देंगे, उसके बाद टेस्टूब होल्डर के जरिया इसको पकड़ लेंगे, और तो होल्डर को पकड़ेंगे तो इस तरह से पकड़ेंगे कि जैसे इसका ये सिरा जो है, ये सिरा वो मुख से दूर रहेगा, ठीक, टेस्टूब होल्डर के जरिया, उसको गरं करेंगे और थोरोली उसको ऐसे ऐसे करके हिलाएंगे, ऐसे ऐसे करके टेस्टूब को हिलाएं इसके अंदर और जो यह सब है इसको ऐसे करके हिलाएंगे और यह mix हो जाएगा heat the material till a black residue settles down at the bottom of test tube यानि इसको उस वक्त तक गरम करेंगे बिच-बिच में थोड़ा हटा लेंगे फिर घरम करेंगे फिर हटा लेंगे फिर घरम करेंगे इस्प्रिट लेंपर टाके यह फटेगा नहीं तो यह जो पीसे से है यह पूरा dissolve हो जाएगा dissolve होने के बाद इस पे इस glass test tube में यहाँ पर black residue नीचे बैट जाएगा उस वक्त तक इसको हम गरेंग करेंगे उसके बाद उसको burner से हटा लेंगे उसके बाद इसको इस तरह से जैसे test tube के जरिया जो ऐसे है दिरे दिरे कोई solution बाहर निकाल लेंगे अब उसकी अंदर सिर्फ residue रह गया इस तरह से करेंगे इस तरह से इसी को कहते हैं decantation decantation के जरिया उसको निकाल देंगे अब बच गया उसमें के वज सोलिशन निकल गया test tube में और उसके बाद उस residue को 3-4 बार tap water में धोएंगे 3-4 बार tap water में धोएंगे और उसके बाद brush के जरिया उस residue को staining tube में डाल देंगे staining tube में डाल देंगे dehydrate residue up to 70% alcohol यानि 70% alcohol मतलब पहले 20%, 30%, 60%, 70%, 100% तक उसको हम dehydrate करेंगे उसके बाद उस पूरे material को हम दोट हिंसे में बाट लेंगे आधा एक test tube में रखेंगे जिसमें हम पिक्रो इंडीगो कार्माइन एक इंडिया का इस्टेनिंग होता है उसमें डालेंगे दूसरे हाफ में बोरेक्स कार्माइन डालेंगे फिर से मैं बोल ना हूँ यह बहुत important point है यानि उसको दो test tube में मैं बाट लिया इस तरह से एक में हम डालेंगे पिक्रो इंडीगो कार्माइन पिक्रो इंडीगो कार्माइन पिक मैंने short में लिखा है और दूसरे में लिखेंगे borex carmine मैंने short में BC लिखा है तो picro indigo carmine जो है ये bright blue color का color देगा और दूसरा वाला हाप जिसमें borex हम डाले हैं वो देगा आपका bright pink उसको क्या देगा यही point सबसे ज़्यादे important है कि बहला test tube में bright blue color आएगा दूसरे वाले में bright pink color आएगा जैसा कि पीछे के डाग्राम में देखाया गिया है dehydrate in 90% and absolute absolute करते हैं 100% alcohol को 100% ethyl alcohol को absolute alcohol कहते हैं उसमें इसको फिर dehydrate करेंगे ताकि उसका standing वगर जो है color जो है जो excess color है वो निकल जाएगा उसके बाद उसके ओपर xylene डालेंगे xylene से वो transparent हो जाएगा फिर उसके ओपर kereda balls डालेंगे slide के ओपर रखेंगे और उसको हम study करेंगे इस तरह से mounting किया जाता है same method tinoide scale के लिए भी है same method sacrifice scale के लिए भी है हम आपको exam में कोई भी दिया जा सकता है process सबका सेम है बस diagram सबका अलग लग होगा इसलिए आप सब उम्मीद है कि मुझे ये सब को पसंद आएगा और ये practical सभी अपने अपने practical notebook में record करें क्योंकि इससे एक question आने की पूरी chances है thank you I hope that you will like it subscribe it share it और अपने पाराओचे सबके की अपने आप खर्याओधे ये जो है अपने आपको कि जाएबरे दो जात्रों को कि अपने आपके की अपके है सहाँ आपके आपका